हेलो एवरीवन, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। तो आज के डाउट के सेशन में हम ये जानेंगे कि सू और Flinn डायग्राम दोनों में आखिर डिफरेंस है क्या। तो उससे पहले हम जानते हैं सबसे पहले कि हमारा स्ट्रेन इलिप्सॉइड क्या होते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए कि अगर सपोज कोई एक सर्किल है, हम्म, एक सर्किल जब हमारा कोई डिफॉर्म होता है तो वो कौन सा शेप लेगा, हमारा इलिप्स का लेगा। क्योंकि हमारा सर्किल जो था वो टू डी शेप का था तो वो टू डी शेप का शेप लेगा। तो हम सर्किल से जो डिफॉर्म हो रहा है उसको हम क्या बोले, इलिप्स बोल रहे हैं। तो इलिप्स कैसा है, इलिप्स हमारा टू डी टर्म है। वही अगर हम बात करें सेम, अगर हमारा एक स्फीयर मौजूद है, स्फीयर कैसा है, हमारा थ्री डी शेप है, तो स्फीयर जब हमारा डिफॉर्म होगा तो हमारा कौन सा शेप लेगा, हमारा वो लेता है इलिप्सॉइड का। तो इससे क्या पता चला कि इलिप्सॉइड जो हमारा वो थ्री डी टर्म है। तो स्ट्रेन इलिप्सॉइड आखिर ये होते क्या हैं, तो स्ट्रेन इलिप्सॉइड हमारा एक कोई भी इमेजनरी स्फीयर का डिफॉर्म शेप को हम बोलते हैं, ठीक है, आप इतना भी याद रखिए। तो स्ट्रेन इलिप्सॉइड जो होता है वो हमारा उसमें तीन mutually orthogonal plane of symmetry मौजूद रहते हैं, जो कि हमारा प्रिंसिपल प्लेन ऑफ स्ट्रेन होते हैं, जो कि देखिए उसको हम किससे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तीनों एक्सिस से, एक्स वाई जेड हो गया, S one S two S three, ठीक है, फिर ये epsilon one epsilon two epsilon three, फिर हमारा lambda one lambda two lambda three, ये सब जो इतना है ना, ये सब कुछ को हम सेम से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, दोनों ही हमारा सब कुछ जितना है सब कुछ बराबर है। तो इसमें जो सबसे हमारा होता है स्ट्रेन इलिप्सॉइड में, स्ट्रेन इलिप्सॉइड में हमारा सबसे लॉन्ग एक्सिस जो मौजूद होता है वो हमारा कौन सा होता है, वो हमारा होता है एक्स एक्सिस, उसके बाद हमारा होता है वाई एक्सिस और फिर हमारा होता है जेड एक्सिस। तो इसको याद रखिएगा कि सबसे लॉन्ग एक्सिस हमारा स्ट्रेन इलिप्सॉइड में कौन सा है, हमारा वो है एक्स एक्सिस, और हमारा सबसे शॉर्ट कौन सा है, वो हमारा है जेड एक्सिस। हाँ, इन जनरल हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं। और फिर हमारे यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, क्या लिखा हुआ है, a plane strain deformation produces two planes in which the rock appears unstrained. तो इसका बोलने का क्या मतलब है, ये एक स्ट्रेन इलिप्सॉइड है। तो स्ट्रेन इलिप्सॉइड में क्या होता है, हमारा ऐसे दो प्लेन मौजूद रहते हैं जहाँ पर ही हमें किसी भी टाइप का हमें डिफॉर्मेशन हमें देखने को नहीं मिलेगा। तो हमारा वो कौन सा प्लेन मौजूद है, देखिए स्ट्रेन इलिप्सॉइड में हमारा ये एक प्लेन मौजूद है, ये एक प्लेन और हमारा ये एक प्लेन। तो यहाँ पर ही हमारा ये एक से दो ऐसे प्लेन है जहाँ पर हमें किसी भी टाइप का डिफॉर्मेशन देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये पहले ही हमारा सर्किल शेप में मौजूद थे, ये भी अब भी हमारा सर्किल शेप में मौजूद है। तो इसमें किसी भी टाइप का हमें चेंजेस देखने को नहीं मिला है। तो इस टाइप के हमें किसको क्या बोलते हैं, आइसोकोरिक डिफॉर्मेशन बोलते हैं, ठीक है। तो आइसोकोरिक डिफॉर्मेशन को और हमारा उससे पहले हम क्लास में पढ़ चुके थे कि क्या, तो आइसोकोरिक डिफॉर्मेशन कहाँ देखने को मिल रहा था, के इक्वल टू वन। तो यहाँ पर ये समझिए कि हमारा यहाँ पर जो मौजूद है ये पूरा स्फीयर शेप में मौजूद है, ठीक है, किसी भी टाइप का यहाँ पर ही हमें चेंजेस देखने को नहीं मिल रहा है, ओके। तो इससे यहाँ पर जितना आगे जाएगा, इधर जाएगा, तो हमारा किस शेप का बनेगा, हमारा पैनकेक शेप का बनेगा, और इधर जितना जाएगा हमारा वो सिगार शेप का बनेगा, ओके, ठीक है। तो हमारा ये के हो गया, के इक्वल टू वन। तो फिर देखते हैं कि इन द Flinn डायग्राम हमारा क्या हो रहा था, स्ट्रेन मैग्नीट्यूड जो है वो ओरिजिन से जितना हम आगे बढ़ रहे थे वो हमारा आगे इंक्रीज कर रहा था। तो बोलने का क्या मतलब है इस डायग्राम को थोड़ा अगर समझें तो यहाँ पर ही सपोज जीरो जो लिखा हुआ है ये हमारा ओरिजिन पॉइंट है, तो इससे आगे जितना भी हम आगे बढ़ेंगे तो इससे हमारा स्ट्रेन मैग्नीट्यूड जो है धीरे धीरे हमारा क्या हो रहा है वो भी बढ़ते रहता है। सपोज किसी का हमें यहाँ पर स्ट्रेन मैग्नीट्यूड मापना है, जैसे यहाँ पर ही हो गया यहाँ एक मौजूद है, यहाँ एक मौजूद है, यहाँ एक मौजूद है। तो उससे हमें आर, सपोज इसका नाम दे दीजिए आप R one, R two, R three. तो हम जितना भी ओरिजिन से जितना आगे आगे जाएंगे तो ये एक आगे गए, फिर हम एक इतना गए, फिर हम इतना गए, तो सबसे ज़्यादा किसका हुआ, आर थ्री का हुआ, फिर are to का हुआ, फिर आर वन का हुआ। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि किस कहाँ पर जितना हम जाएंगे ना और जितना ओरिजिन से आगे बढ़ेंगे बस हमें वहाँ पर क्या किस शेप मिलेगा, किस टाइप का मिलेगा, हम उससे यहाँ पर जान सकते हैं, ठीक है। तो हमारे ये Flinn डायग्राम का ये काम था। लेकिन हमारा इसमें क्या ड्रॉबैक था कि सपोज कोई भी अगर हमारा यहाँ पर ही मौजूद है, यहाँ सपोज एक मौजूद है, यहाँ मौजूद है, हमें इसे पता दोनों में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहे थे कि हमारा कौन सा सिगार शेप का है और कौन सा पेन केक शेप का है। हम्म, तो हम जैसे यहाँ पर आगे बढ़ रहे थे ना, यहाँ पर आगे बढ़ रहे थे, दोनों का तो बराबर भाई स्ट्रेन मैग्नीट्यूड दोनों का सेम हो गया। तो हम एक ही प्लेन में क्योंकि मौजूद है, दिख रहा है ना, एक ही प्लेन में मौजूद है, यहाँ भी मौजूद है, यहाँ भी मौजूद है, तो दोनों एक ही प्लेन में जब मौजूद हैं तो उनका स्ट्रेन मैग्नीट्यूड दोनों का सेम हो गया। तो यहाँ पर हम पता नहीं लगा पा रहे थे कि हमारा वो सिगार शेप का है या फिर पेन केक शेप का है। तो उसको फिर हमारा रिकवर करने के लिए हम और एक पैरामीटर का इस्तेमाल किया जिसको हम बोलते हैं लोड पैरामीटर, जो कि हमारा रिप्रेजेंट करते हैं भी से। तो हमारा देखिए भी हमारा यहाँ पर जीरो से स्टार्ट होता है, वही हमारा प्लेन स्ट्रेन है। तो प्लेन स्ट्रेन यहाँ से जितना हम आगे बढ़ेंगे तो इसमें क्या हो गया, हमारा वो पॉजिटिव में दिया हुआ है और इसको अलग-अलग पार्ट में यहाँ पर डिवाइड कर दिया है। दिख रहा है आपको, यहाँ पर अलग-अलग पार्ट में डिवाइड कर दिया है, जिससे हमें क्या होता है कि हम जितना भी ओरिजिन से, यहाँ पर ओरिजिन है तो यहाँ से हम जितना भी आगे आगे से बढ़ेंगे तो उस दौरान हमें यहाँ पर पता लग जाता है कि कौन सा हमारा क्या मौजूद है, ठीक है। तो हमारा ये बेनिफिट इससे हुआ। तो ये कौन सा शेप में, कौन सा फील्ड में हमारा क्या मौजूद है, कौन सा शेप होगा, इससे हम अच्छे से पता लगा सकते हैं। तो यहाँ से जितना हम आगे बढ़ें तो हमारा ये क्या होगा, हमारा पैनकेक शेप का बन रहा है, और इस तरफ नेगेटिव में हम आते हैं तो हमारा वो कैसा बन रहा है, सिगार शेप का बन रहा है। ओके, सो और एक टर्म यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा कि हमारा देखिए ये ई बार एस और भी, भी में हम दोनों को, दोनों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये वन टू थ्री इस टाइप का दिख रहा है, इस टाइप से आगे बढ़ रहा है ना, वन टू थ्री ओरिजिन से यहाँ से, तो इस टाइप से आप यहाँ समझ सकते हैं। और इसमें हमारा क्या है, लॉन वाई बाई जेड है, लॉन एक्स बाई वाई है, ठीक है। तो ये लॉन वाई बाई जेड और लॉन एक्स बाई वाई का यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है, आपको याद रखना पड़ेगा। ये पैनकेक का यहाँ पर ही बोला है कि यहाँ पर ही सबसे ज़्यादा कौन सा होते हैं, एक्स इज़ ग्रेटर और इक्वल टू वाई और Y is very very greater than Z. और यहाँ पर इस सिगार शेप में क्या हो रहा है, एक्स बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, ग्रेटर होता है वाई से, और Y is greater equal to Z होता है। तो यहाँ पर आप ये समझ सकते हैं। तो आप ये और एक बात यहाँ देखिएगा कि लॉन वाई बाई जेड जो यहाँ पर दिया हुआ है और लॉन एक्स बाई वाई दोनों में आप डिफ्रेंशिएट कर सकें तो यहाँ पर ये प्लेन स्ट्रेन ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि ये प्लेन ऑफ स्ट्रेन है, यहाँ पर ये लॉन एक्स बाई वाई भी दे सकता है और लॉन वाई बाई जेड भी दे सकता है। तो आपको पता लगाना पड़ेगा कि यहाँ पर ही कौन सा है, अच्छे से ध्यान से दीजिएगा। तो लॉन एक्स बाई वाई तो यहाँ पर क्या होगा, ये सिगार शेप हो जाएगा और ये हमारा हो जाएगा पैनकेक। वही अगर हमारा उल्टा होता, हमारा अगर सपोज ये होता वाई, वाई बाई जेड यहाँ पर ही होता और यहाँ, यहाँ पर वाई बाई जेड होता, और यहाँ पर ही हमारा एक्स बाय वाई होता। तो यहाँ पर ही क्या होता, हमारा ये सिगार शेप होता और ये हमारा पैनकेक शेप होता। तो इस बात को आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा। तो हमारा इन शॉर्ट अगर बोला जाए तो सू और Flinn डायग्राम में दोनों में डिफरेंस क्या था, तो सू और Flinn डायग्राम में हमारा डिफरेंस ये था कि सू डायग्राम हमारा डिस्क्राइब नहीं कर पा रहा था कि एक ही अगर प्लेन में अगर कुछ मौजूद है तो दोनों में हमारा डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहा था। वो पैनकेक शेप का होगा या सिगार शेप का होगा, किस टाइप का होगा उसको डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहा था। लेकिन वही अगर हमारा सू से सू डायग्राम में देखें, ठीक है, तो सू डायग्राम में क्या हो गया हमारा, हम इसको अच्छे से डिफ्रेंशिएट कर पा रहे थे कि कौन सा हमारा सिगार शेप का होगा और कौन सा अगर हमारा पैनकेक शेप का होगा, इवन दो दोनों ही सेम प्लेन में मौजूद हों। Okay, so thank you very much. यहाँ पर हम इसको कंप्लीट करते हैं। अगर आपको आगे भी कुछ ऐसे डाउट हो तो ऐसे मुझे बोलिएगा, तो मैं आपका वो ऐसे वीडियो बना के छोटा मोटा आपको डाउट क्लियर करवा दूंगा। Okay, so thank you very much.